हेलो गाइस वेलकम तो आहरीक प्रोडक्शन मैं हूं असीज कल्यान आपके साथ आपका मुजिक इंस्ट्रक्टर तो आज हम बिसीकली इस टॉपिक पर बात करने वाले हैं वह है हैं कोड़्स-ब्रeALL Scales के इन दर हम कोई भी music बनाते हैं किसे भी तरीके से का हम cong मनाते हैं कुछी बनाते हैं यह मानद के चलो एक music के इंदर जो सबसे मेन important चीज होती कि हमारी सके cur the score हमने सेवन स्केल में डिवाइड किया हुआ है एक सारे एंदर गाईस क्या होता तक कि ए से लेके आपके G तक की ABCD पूरी की पूरी आती है जो हमारा मीडी होता है लाइक मैं आपको पने स्क्रिन पे दिखा देता हूं यह हमारा मेिडी की बोड़ ता यह हमारे एक वर्चmaster मंने ह कीवोड खोला हुआ है अब यह हमारे सारे स्केल्स है अब मैं इसको अगर प्ले करूं यहां से तो कि अज़िए यह आप कीज देख रहे हैं यह सारी की सारी कीज हमारा बेसिकली हमारा को मेडि कीवोड होता है और हमारी जो ठिउरी होतीorg वह भी हमारी स्ठाट है है यहां से स्टार्ट होता है वामारा सी अ जशार्प डी डी शार्पята ऐस्ट एक शार्प जी-टी शार्फ एग इस शार्प फिर हमारा वी तशी और सिर्शनमरारी श्किर्ग पंदिशनος हमें चैए हमारे एक आपको एक बैसे कर देता हूं हमारी जिन अबर परूसरी हम प्र supplements कीपीध चेह कहले 쓰ь एक प्रभिट कर देता ऊंडा है फैले मारी C आजाता है C के बाद हमारा C sharp आजाता है D आजाता है D के बाद D sharp आजाता है मतलब कि पहले हमारे semi tones में चलते हैं अगर मैं C के बाद आपको ये sharp आजाता है इसको करूं तो ये semi tone होता है हमारा half semi tone ठीक है ये हमारा half note होता है मतलब कि semi tone full tone होता है C से लेके D like अगर हम करें C, D, E, F, G, A, B यह हमारा full note होता है अगर हम करें C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp, G, G sharp यह हमारा half note होता है तो हमारे जो chords चलते हैं वो semi tones और full note में चलते हैं हमारे chords दो तरीकी के होते हैं गाने के अंदर जो हमारा basically जो हमारा गाना बनता है वो हमारा major और minor इनी दो chords बनता है मतलब कि major और minor यह हमारी पूरी थियोरी है major minor के अलावा कोई भी different अलग से कुछ चीज़े नहीं होती हो pentatonic, minor tonic वो बहुत advanced level की चीज़े होती है वो भी हम बताते हैं बट अभी कहें कि हम आपको एक basic tools बता रहें basic चीज़े बता रहें basic skills बता रहें ताकि आप एक अच्छा गाना एक notes के साथ एक chords के साथ बना सबों ठीक है गाइस वाकि गाइस अगर आपको बहुत डीप चीज़े सीखने हैं बहुत जादा हमें contract भी कर सकते हैं उसमें हम बहुत सारी advanced चीज़े भी सिखाते हैं तो C से D , C اور D के बीच में Gap होता है एक half note होता है जिसको छूके वह notes अगले note पे जाता है तो वह हमारा užmy kenuf nythe में अगर इसको बोलता है स्को 7 लेंग've gotta find in Hindi में अगर इसको बोलते हैं टिर्व ठीक है यह sharp जो हमारा होता है वह तिर्व होता है Hindi language में ठीक है guys अब हम इसको start करते हैं तो हमारे यह दो चीजों में divided होता है एक major और एक minor ठीक है अब आजाते है guys हम major पर तो like अगर मैं बात करों और हाँ सबसे important चीज हमारा जो chords theory में जो scale theory में होता है सब का हमारा sharp होता है but जो हमारा B और E note है एक B note और E note इन दोनों को कभी sharp होता नहीं है क्योंकि अगर आपके guitar में भी आजाए और keyword में भी आजाए तो keyboard में हमारे notes होते हैं like मैं आपको दिखारता हूं एक हमारे notes है ठीक है अब मैं यह से start कर रहा हूं मैं यह से start कर रह को हमारा C है अब ही हमारा जो black note है यह हमारा sharp है C sharp मतलब C हुआ C के बाद C sharp हुआ ठीक है इसके बाद आयता है D फिर D के बाद आता है D sharp ठीक है अब ध्यान से देखना यह जो हमारा E note है E E के बाद हमारी कोई black की नहीं है मतलब कि वो theory में भी नहीं है और वो जो practically जो instruments बने हुए उसमें भी नहीं है वो होता ही नहीं है मतलब E का कोई sharp होता ही नहीं है तो E के बाद हम direct आयेंगे F पे मतलब E के बाद हमारा सीधा full note आता है F F के बाद हमारा आएगा F sharp G G sharp A A sharp फिर आता है B अब देखेगाए ध्यान से देखना B के बाद भी हमारा कोई black की नहीं है ठीक है तो हमारा sharp है ही नहीं तो B के बाद हमारा फिर सीधा आ जाता है फिर हमारा repetition पर चले जाता है जब से सबसे main चीज होती है अभी मालो यह मेरा octave क्या होता है ठीक है अब सबसे पहले octave पर आते हैं like हमारा गाना चला C C sharp D D sharp E F F sharp G G sharp A A sharp B B के बाद हमार जो octave है octave वो change हो गया मतलब की जो हमारा पहला C है यह सा हमारा चल रहा है सा अब अगर हम इसके सीधा अगले octave पर जाए तो यह हमारा सा अब हो गया ठीक है अब इससे अगले octave पर जाए तो आप और उपर चला गया ठीक है इसी तरीके से हमारी पुरी वह singing पार्ट हमारा पूरा vocals में आ जाता है ठीक हम उस चीज को ज्यादा नहीं छड़ेंगे हम बेसिकली उस चीज की बात करेंगे जो हमारे हमार इस थे को बनाने में सी इस तरीके दौन स deze मंने डिएंग कर सकते हैं तो गैस कोई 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 पनड़ा नीं कोई कुछ नहीं हैं हम बसिकली है हैपी मूड सॉंग बनाने के लिए मेजर को यूज करते हैं और थोड़ा सा सैड मूड बनाने के लिए हम माइनर को यूज करते हैं बट ऐसा नहीं है कि हम हैपी को बनाने के लिए मेजर यूज करते हैं तो हम माइनर को हैपी बनाने के लिए यूज नहीं कर सकते हैं माइनर भ 3 note को मिला के बनता है ठीक है अगर हम अपनी keyboard की कीज पर जाए तो हमारा 1 5 और 8 means की अब ये मैंने start किया आप मालो मैं एक C chord लगा रहा हूं ठीक है C chord मेरा कहां से लगेगा यहां से हमारा root note जो होता है root note हम उसको बोलते है root note like मेरा को scale है हुआ कोई भी हम सॉंग बनाते हैं कि तरीकों से हर एक गाने का कृछा होता है हिफ कोँगि स्सिर्वत नूट तो ॉझी पे हम क्लिक करेंगा है यह Brazil नूट नोट network कि अब इसके साथ मैं क्या लगाऊए फर्स्ट हम इसको मान लेते हैं यह हमारा फिर्स्ट है three 5 और 8 यह हमारा मेजर कॉर्ट बनेगा यानि कि 1st 5th हम पूंट कर लेते हैं एक वर 1 2 3 4 5 यह मारा फिफ्ट नोट है यह आर्व आप देख लीचे यह हमारा फिफ्ट नोट है तो 1st 5 और 8 हम एक बार 8 भी कांट कर लेते हैं 1 2 3 4 4 5 6 7 8 यह मारा 8 नोट है ठीक है तो 1 5 और 8 1 5 औ और 8 को मिलागे हमारा मेजर कॉर्ट बनेगा अगर हम सी के साथ मेजर कॉर्ट बना रहे हैं तो हमारा सी मेजर बनेगा सी वन सी फाइफ और सी एट यह मारा मेजर कॉर्ड बन गया सी मेजर ठीक है तो मैं आपको पूरा सी मेजर कॉर्ड बनेगा ठीक है अब मैं आता हूं गाइस माइनर कॉर्ड पर एक बार मैं है है को अब सी मेजर के लिए वन फाइफ एट और मैंनर के लिए हमारा होता है 1 4 8 लाइक कि आपने अगर कोई माइनर कॉड बनाया है तो उसमें आपका 1 2 3 4 यह 4 नूट मतलब 4 नूट आपका लगेगा आप मेजर में यह लगा देते अब आपका 4 नूट लगेगा यहां और वाकि 8 हमारा सेम तो यह हमारा माइनर बन जाएगा मतलब हमारा C माइनर हो सब्सक्राइब करते हैं तो आप ले सकते हैं और सारी चीजों के लिए क्योंकि मेजर माइनर के लिए आप माइनर के इंदर कौन कौन से को लगा सकते हैं मैंने आपको सिंपल संपल एक ये फणडबधा कि आपको आपको मिउजीक को यह नहीं कि नहीं जाते चल्विप्र जरूरी है अगर आपको बहुत सारी तब भी प्रॉब्लम्स होती है गाना बनाने में वैसे ऐसा ऐसा नहीं है कि अगर आपको थियोरी पता होना बहुत जरूरी है थियोरी नहीं पता होगी तो आपको थोड़ी बहुत जैसे मैंने बेसिक बता है इतनी भी थियोरी पता होगी तो आप एक song को create कर सकते हो क्योंकि अंदर भी बहुत सारी चीजे changes हो जाती है इसको आप पढ़िएगा अगर आपके पास keyboard है प्यानो है तो उसको apply भी करके देखिएगा जब तक आप apply नहीं करोगे तब तक आप उसके बारे में नहीं जान सकते कुछ नहीं है आप प्रैक्टिस करते रहिए आप इसी तरीके से उस नोट्स को जो मैंने बताई है वाकि अगर आपको नोट्स चाहिए आपको बहुत सारी नोट्स चाहिए कॉट्स के बारे में तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक डाल दूँगा उस लिंक में मैंने कोई भी गोश्चेंज हैं दो कमेंट से क्ट्शन में जाकर कि कमेंट कर सकते हैं सो गाइज अगले लेक्ट्र में और भी चिज़े刃 बताएंगे तो और करते हैं लेक्शर को steps नहीं अगर होगे तो आपको यपडेट नहीं ही मिलेगा और हमारे पहले भी वीडियोउ जाकि आप लोग देख लीजेगा, so guys start up bye bye, मिलते हैं अगले lecture में, so goodbye, take care,